Hello everyone, I welcome to all. This is Ajay and now you're watching JKSSB online tutorial. So यहाँ पे आपको मिलता है one of the best content of J and K. इससे बेटर कंटेंट जे एंड के में आपको नहीं मिलेगा, इस चीज़ की हम गारंटी देते हैं। और इस क्लास में मैं आपके साथ डिमांड का पार्ट नंबर थर्ड डिस्कस करने वाला हूँ। डिमांड का पार्ट टू में हमने क्या किया था, मैंने डिमांड फंक्शन बताए थे। मैं एक बार थोड़ा सा रिकैप कर देता हूँ, then हम आज की क्लास को आगे कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि पिछली क्लास को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब आपको अगला पढ़ना हो तो पीछे वाली चीज़ समझ होनी चाहिए। तो मैंने कल की क्लास, जो दूसरी क्लास थी वो सबसे इंपॉर्टेंट क्लास थी, उसके बारे में मैंने आपको बताया था डिमांड फंक्शन। यहाँ भी फंक्शन का वर्ड आएगा, उसका मतलब रिलेशन। तो डिमांड का रिलेशन किसके दूसरे फैक्टर के साथ क्या क्या होगा, मैंने आपको बताया था कि एक होता है प्राइस फैक्टर, एक बाकी सारे फैक्टर। प्राइस फैक्टर अकेला फैक्टर, इसको मैं प्राइस फैक्टर बोलूँगा, बाकी जितने उसको अदर फैक्टर बोलूँगा। फिर मैंने आपको इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई, मैंने बोला प्राइस फैक्टर की वजह से, मैंने बोला प्राइस फैक्टर की वजह से, ठीक है, प्राइस फैक्टर की वजह से आपको डिमांड कर्व है वो उसमें क्या क्या पॉइंट याद रखना है। जब भी आप इसको रिवाइज करोगे आपके दिमाग में सिर्फ ये होना चाहिए कि प्राइस की वजह से चेंज होने वाला डिमांड, उसको इंक्रीज की बजाय मैं एक्सटें-, एक्सपेंशन वर्ड यूज़ करता हूँ, डिक्रीज की बजाय कॉन्ट्रैक्शन। एक तो ये बात पता होना चाहिए, इसमें डिक्रीज इंक्रीज वर्ड यूज़ नहीं करते, ऐसे क्वेश्चन आंसर निकल जाएगा। दूसरी चीज़, इसमें जो डिमांड होती है वो अलोंग the curve चलती है, मूवमेंट अलोंग डिमांड कर्व, एक ही कर्व के ऊपर डिमांड शिफ्ट करती है, ठीक है। फिर मैंने ग्राफ से पढ़ाया, अगर आपको इसका क्वेश्चन निकालना हो, आप कुछ नहीं करोगे एग्जाम में, मान लीजिए आपको प्राइस के ऊपर क्वेश्चन आ गया, प्राइस डिक्रीज होने से क्वेश्चन में कंट्रैक्शन होगा, डिमांड में एक्सपेंशन होगा या डाउनवर्ड होगा, अपवर्ड होगा, नहीं ज़्यादा आ रहा, कोई बात नहीं। आप बोलिए कि प्राइस चेंज होने से ये तो पता ना कि प्राइस पी है, इसकी डिमांड कुछ होगी, प्राइस बढ़ गया तो डिमांड क्या होगी, कम हो जाएगी, चीज़ें सस-, महंगी होगी, कम मिलेंगी। अगर प्राइस कम हो गया तो डिमांड बढ़ जाएगी, ये तो पता चल जाएगा। यहाँ से ये फिक्स पॉइंट था ए, इसके बाद इस साइड गए तो क्या हुआ, डिमांड कम होगी, सीधा देखिए डिमांड कम, तो कम होने का मतलब कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। अपवर्ड गई, इसका मतलब अपवर्ड हो तो कॉन्ट्रैक्शन होता है, डिमांड कम होती है। डाउनवर्ड हो तो एक्सपेंशन होता है, डिमांड ज़्यादा होती है। बस इससे सारे क्वेश्चन निकल जाएंगे, ठीक है। फिर मैंने आपको अगला पॉइंट बताया मैंने कि अदर फैक्टर की वजह से क्या होता है, उसमें प्राइस को फिक्स कर दिया जाता है, प्राइस को फिक्स कर दिया जाता है और डिमांड को चेंज किया जाता है। उसके चेंज होने से आपको पता है प्राइस फिक्स है। अगर ये ग्राफ आप बना पाते हो, खुद ये ग्राफ बना पाते हो, सारे क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएंगे। पहले प्राइस फिक्स है, सारे पॉइंट इसी लाइन के ऊपर आएंगे, प्राइस वाली लाइन पे। पहली बार मान लीजिए कुछ आप चीज़ें लेके आ रहे थे, अब चीज़ें महंगी हुई या सस्ती हुई, वो किसकी वजह से, वो डिपेंड करेगा अदर फैक्टर। अदर फैक्टर बहुत सारे होते हैं, इनकम होता है, रिलेटिव गुड्स होते हैं, सब्सटीट्यूट गुड्स होते हैं, उसमें उसमें कम्प्लीमेंट्री गुड्स आते हैं, टेस्ट आता है, फैशन आता है, पॉपुलेशन आता है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो कोई भी चीज़ से अगर डिमांड बढ़ रही है तो यह इस साइड शिफ्ट करेगी, वो राइट शिफ्ट करेगी, लेफ्ट टू राइट करेगी। इसका मतलब इंक्रीज हो रहा है। इसमें वर्ड इंक्रीज और डिक्रीज ही यूज होगा क्योंकि ये प्राइस की वजह से चेंज नहीं हो रहा है, ये इनकम हो गया, अदर फैक्टर की वजह से चेंज हो रहा है। कम होगा तो उसको डिक्रीज बोलते हैं, मतलब लेफ्ट साइड जाएगा डिक्रीज, राइट जाएगा increase, right to left decrease, left to right increase, और अदर फैक्टर की वजह से। इसमें ये ग्राफ याद है, सब कुछ हो जाएगा आपका। तो इसमें डिक्रीज इंक्रीज होता है और लेफ्ट राइट शिफ्ट करता है, उसमें उसमें एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन होता है और कैसा होता है वो अपवर्ड डाउनवर्ड होता है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट कल की क्लास के पॉइंट। फिर मैंने आपको पाँच सात क्वेश्चन भी करवाए थे, ये मैंने आपको क्वेश्चन भी करवाए थे। चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास हम लोग किससे स्टार्ट करेंगे, जो अदर में इनकम का क्या इफेक्ट आता है। चलिए इनकम के बारे में पढ़ते हैं। आपको मैंने बोला था कि डिमांड का मतलब ही क्या होगा, डिमांड का मतलब होगा कस्टमर से, क्या होगा, कस्टमर से। मतलब आपको अपने हिसाब से सोचना सब कुछ, कि आप खुद सोचो कि आपकी मान लीजिए इनकम बढ़ जाती है, आपकी इनकम बढ़ जाती है, आपकी इनकम बढ़ जाती है, तो आपकी अगर सैलरी बढ़ जाएगी तो मुझे एक बात बताइए, आपकी सैलरी बढ़ेगी तो क्या आपके डिमांड कम होंगे ज़्यादा होंगे? भाई आपकी सैलरी बढ़ने से आपकी डिमांड ज़्यादा होगी कम होगी? तो आप बोलोगे सर मेरे पास सैलरी बढ़ी तो मेरे पास पैसा ज़्यादा आएगा, पैसा ज़्यादा आएगा तो डेफिनेटली मैं अलग अलग चीज़ों की डिमांड करूंगा, फ्लिपकार्ट ओपन करूंगा, जो मन करेगा खरीदता जाऊंगा, क्योंकि मेरे पास पैसा ज़्यादा है। जब पैसा होता है ना तभी बंदा खरीदता है, जब पैसा नहीं होता ना फिर चीज़ों में सेक्रीफाई करना पड़ता है। और अगर इनकम, अगर इनकम डिक्रीज हो जाती है then demand will be, then demand will be decrease. तो अब मुझे बताइए कि इनकम और डिमांड का रिलेशन कैसा है, इनकम और डिमांड का रिलेशन कैसा है? बढ़ने से बढ़ रही है, इनकम कम होने से कम हो रही है, ठीक है, इनकम कम होने से कम हो रही है। It means कि कैसा रिलेशन है, यहाँ पे डायरेक्ट, डायरेक्ट रिलेशन है। और इसी को आप ये भी बोल सकते हो कैसा रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन है। कैसा रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन है। तो यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, पूछेगा इनकम का डिमांड्स का रिलेशन कैसा है, तो इनकम का डिमांड का कैसा रिलेशन है, डायरेक्ट रिलेशन है या पॉजिटिव रिलेशन है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये तो आपको समझ आ गई, ठीक है। अगर प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड बढ़ेगी, प्राइस कम होगा डिमांड कम होगी, और सेम एक ही लाइन पे बनेगा सब कुछ, एक ही लाइन पे बनेगा। ये प्राइस की लाइन है और ये क्वांटिटी की लाइन है, ये क्यों है, प्राइस अगर इनकम बढ़ी तो डिमांड बढ़ गई, तो क्या हुआ, राइट साइड शिफ्ट हुई, तो ग्राफ वैसा ही बनेगा। तो बढ़ने का मतलब राइट शिफ्ट होना, इसमें भी डिक्रीज इंक्रीज होता है, क्यों, क्योंकि ये अदर फैक्टर में आता है, अदर में डिक्रीज इंक्रीज होता है, ठीक है, अदर में डिक्रीज इंक्रीज होता है। चलिए आगे लिख लीजिए, जहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है वो आप लिख लीजिए।
प्राइस आगे लिख लीजिए, price of price of related goods. ये है वो कंफ्यूजिंग एरिया जहाँ पे बच्चे बार बार क्वेश्चन में गलती करते हैं। तो रिलेटिव गुड्स मैंने बताया था दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले होता है आपका कौन सा, एक सब्सटीट्यूट गुड्स। कौन सा होता है? सब्सटीट्यूट गुड्स। कैसा होता है? Substitute goods. अब इसको सब्सटीट्यूट का मतलब होता है एक की जगह जब दूसरी चीज को आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो, मतलब एक की बजाय आपने दूसरी यूज कर ली, उसी की काम, उसी जैसा काम करने वाला, मतलब सेम सेम होते हैं। सब्सटीट्यूट गुड्स का मतलब होता है कि एक की बजाय आपने दूसरा चेंज कर दिया। जैसे मैं फॉर एग्जांपल लिख देता हूँ, जैसे मैं बोलता हूँ टी एंड कॉफ़ी का एक कॉमन एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, टी एंड कॉफ़ी। यहाँ से जरूरी नहीं कि टी एंड कॉफ़ी होगा, और भी बहुत सारे दुनिया भर के एग्जाम्पल होते हैं, जैसे pen and pencil, pen and pencil, petrol और डीजल, तो जो एक दूसरे के रिलेटेड होते हैं। सब्सटीट्यूट मतलब आप उसकी बजाय दूसरे को यूज़ कर सकते हो। अगर आपको टी महंगी पड़ रही है तो उसकी बजाय लोग कॉफ़ी पे शिफ्ट हो जाएंगे। जैसे मैं बोलता हूँ सब्सटीट्यूट, देखो एक चीज़ का प्राइस बढ़ने से, यहाँ पे सब्सटीट्यूट मतलब दूसरी चीज़ का डिमांड बताना होता है। मैं टी का प्राइस बढ़ने से मैं बोलूँ अगर टी का प्राइस बढ़े, टी की डिमांड कम होगी, तो वो सेम आ गया, लेकिन यहाँ पे सब्सटीट्यूट गुड की होगी, मतलब बोलेगा कि अगर टी का प्राइस बढ़ जाए, टी का प्राइस बढ़ गया तो आप बोलोगे टी की डिमांड क्या होगी। कॉमन सी बात आपने पढ़ा था, प्राइस बढ़ने से डिमांड क्या होती है, कम होती है। लेकिन यहाँ पे बताइए क्या होगा, वो बोलेगा बताइए अगर एक चीज़ का प्राइस बढ़ा तो सब्सटीट्यूट गुड्स पे क्या इफेक्ट आएगा। तो इसका प्राइस क्या है आपका फिक्स है, इसको तो आपने चेंज भी नहीं करा, वो तो टी वाली दुकान पे प्राइस बढ़ा। अब आप मुझे खुद बताइए जब टी महंगी होगी, अब लोगों को लग रहा है कि यार टी की बेटर है कि हम लोग कॉफ़ी पे शिफ्ट हो जाएं, क्योंकि टी महंगी बढ़ रही है, कॉफ़ी का प्राइस अभी भी उतना जितना था। तो लोग क्या करेंगे, इसका प्राइस बढ़ने से इस चीज़ का प्राइस तो फिक्स रहा, लेकिन इसकी डिमांड क्या होगी मुझे बताइए, इसकी डिमांड क्या होगी, इंक्रीज होगी कि नहीं होगी। भाई खुद आप सोचिए कि आपके मोहल्ले में दुकान पे एक कॉफ़ी का पैकेट मिलता है, एक चाय टी का पैकेट मिलता है, ठीक है, चाय पत्ती का। अगर चाय पत्ती का प्राइस डबल हो गया, मान लीजिए महंगा हो गया, तो आप क्या करोगे, आप बोलोगे कि चाय से तो अच्छी कॉफ़ी है भाई, कॉफ़ी बनाते हैं, सस्ती पड़ती है। तो लोग क्या करेंगे, शिफ्ट करेंगे। मतलब प्राइस उसने टी का चेंज करा, प्राइस उसने टी का चेंज करा, उसके बदले में सब्सटीट्यूट जो उसके बदले में होगा उसकी डिमांड में फर्क पड़ गया। कैसा फर्क पड़ा, देखो प्राइस बढ़ाने से डिमांड बढ़ गई। अब लोगों को लगता है प्राइस बढ़ाने से डिमांड कैसे बढ़ सकती है, भाई ये सब्सटीट्यूट गुड्स की बात हो रही है। दूसरी चीज़ का प्राइस बढ़ने पे आपकी चीज़ पे क्या इफेक्ट आया, कॉमन सी बात है, दूसरी चीज़ महंगी हुई, लोग आपकी साइड शिफ्ट करेंगे तो आपकी डिमांड बढ़ जाएगी, आपकी चीज़ों की डिमांड बढ़ जाएगी। अगर इस चीज़ का प्राइस कम होगा, अगर एक चीज़ का प्राइस कम होगा तो बोलेगा बताइए सब्सटीट्यूट गुड्स की डिमांड पे क्या इफेक्ट आएगा।
तो बच्चों को लगता है कि सर प्राइस कम होने से डिमांड कम होती है, लेकिन ध्यान से देखना ये सब्सटीट्यूट गुड्स का प्राइस डिमांड पूछ रहे हैं, तो उसके बदले में दूसरी चीज़ का डिमांड भी कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जब इस सर प्राइस सस्ता हुआ तो यहाँ पे डिमांड अपने आप बढ़ेगी, जब टी की डिमांड बढ़ेगी तो कॉफ़ी वाले ने कुछ चेंज ही नहीं करा तो कॉफ़ी वाले भी इससे शिफ्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे कि चाय सस्ती मिल रही है। मतलब आपको ये याद रखना है कि सब्सटीट्यूट गुड्स में रिलेशन कैसा होता है, बस यही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताना चाहता था। इसमें रिलेशन कैसा होता है, प्राइस का सब्सटीट्यूट डिमांड के साथ रिलेशन कैसा होता है, रिलेशन होता है डायरेक्ट। बस आपको ये पॉइंट अगर याद आ जाते हैं तो बस क्वेश्चन हो जाएगा। कैसा होता है, डायरेक्ट रिलेशन, या आप बोल सकते हो पॉजिटिव रिलेशन। बाकी तो आप खुद निकाल ही सकते हो। क्वेश्चन एग्जाम में आता ही यही है। क्वेश्चन सीधा सीधा बोलेगा कि अगर प्राइस किसी चीज़ का मैंने कम कर दिया, बताइए सब्सटीट्यूट गुड्स के डिमांड पे क्या इफेक्ट आएगा, वो डिक्रीज ही डिक्रीज होगी, इंक्रीज होगी, सेम रहेगी। तो सब्सटीट्यूट गुड्स क्या होता है ये बात समझ आ गई कि एक चीज़ के बदले में दूसरी चीज़ यूज़ कर लेना, वो वैसा ही जो काम करे। तो टी महंगी हुई, मैं कॉफ़ी पे शिफ्ट हो गया, और कॉफ़ी का प्राइस क्या होगा और डिमांड क्या होगी, बढ़ जाएगी, क्योंकि टी महंगी होगी। दुकान पे चाय पीने से बेटर है कि कॉफ़ी पी लो, एक तो रेपुटेशन अच्छा होगा और दूसरा चीज़ें ज़्यादा मिल रही हैं। अगर प्राइस सस्ता हुआ तो दूसरी चीज़ का डिमांड कम हो जाएगी, तो मतलब प्राइस बढ़ने से डिमांड बढ़ रही है, प्राइस कम होने से डिमांड कम हो रही है। लेकिन किसकी, सेम चीज़ की नहीं बोल रहा हूँ मैं, सब्सटीट्यूट गुड्स की। और क्वेश्चन एग्जाम में आएगा वो वर्ड लिख के देगा सब्सटीट्यूट गुड्स का, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि इसका दोनों का रिलेशन कैसा है, ये वर्ड एक और यूज़ करता है जिसको बोला जाता है क्रॉस इलास्टिसिटी, जिसको बोला जाता है क्रॉस इलास्टिसिटी। तो बोलेगा क्रॉस इलास्टिसिटी सब्सटीट्यूट गुड्स की कैसी होती है, क्रॉस इलास्टिसिटी कैसी होती है, वो कैसी होती है, वो होती है सर पॉजिटिव होती है। कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि क्रॉस इलास्टिसिटी रिलेशन कैसा होता है सब्सटीट्यूट गुड्स में, तो आप बोलोगे पॉजिटिव होता है या डायरेक्ट होता है, क्योंकि क्रॉस में ये जो जो है उसकी बदले में ये दूसरी चीज़ क्रॉस में उल्टी चेंज हो रही है। तो क्रॉस में चेंज होने का मतलब जिसको बोला जाता है क्रॉस इलास्टिसिटी भी बोला जाता है। तो बोलेगा क्रॉस इलास्टिसिटी पे कैसा इफेक्ट आता है, आप बोलोगे पॉजिटिव। तो सब्सटीट्यूट गुड्स में क्रॉस इलास्टिसिटी क्या होती है, हमेशा पॉजिटिव होती है, जहाँ डायरेक्ट रिलेशन होता है। I hope आप सब्सटीट्यूट गुड्स को बहुत अच्छे से अब समझ पाए होंगे कि मैंने क्या समझाने की कोशिश करी। एक बार दोबारा से मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। देखिए सब्सटीट्यूट गुड्स होता है एक रिलेटिव गुड्स है जो अदर फैक्टर में आता है, ये एक रिलेटिव गुड्स है जो अदर फैक्टर में आता है। अदर फैक्टर चेंज होने से इसका मतलब अदर फैक्टर में सीधी दिमाग में आना चाहिए, वहाँ पे डिक्रीज होता है इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है इंक्रीज होता है, वहाँ पे प्राइस आपके फिक्स रहते हैं और वो अप एंड डाउन नहीं होता, वो डिक्रीज इंक्रीज होता है जिसको आप लेफ्ट राइट से मेंशन करते हो, उसमें अप अप डाउन, उसमें लेफ्ट राइट, उसमें कॉन्ट्रैक्शन एक्सपेंशन, उसमें डिक्रीज इंक्रीज। ये बात तो मैं कल की क्लास में समझा चुका हूँ।
तो सब्सटीट्यूट का मतलब होता है एक के बजाय उसके बजाय दूसरी चीज़ को यूज़ कर लेना। तो बोलेगा कि एक चीज़ का प्राइस बढ़ेगा, बताइए सब्सटीट्यूट गुड्स की डिमांड पे क्या इफेक्ट आएगा। तो प्राइस बढ़ेगा, दिमाग में सोचिए एक चीज़ महंगी होगी उसके बदले में दूसरी चीज़ क्या होगी, अब ज़्यादा डिमांड हो जाएगी, क्योंकि इधर महंगी होगी, इस साइड से लोग तो लेना बंद करेंगे, दूसरी साइड पे जाएंगे। तो मतलब प्राइस बढ़ने से डिमांड बढ़ी, प्राइस कम होने से डिमांड कम हुई। कैसा रिलेशन है? डायरेक्ट। और एस इसी सब्सटीट्यूट गुड्स के रिलेशन को बोलते हैं क्रॉस इलास्टिसिटी। और क्रॉस इलास्टिसिटी कैसी हुई? पॉजिटिव हुई। I hope समझ पाए होंगे। चलिए रिलेटिव गुड्स के अंदर एक और मैंने बताया था आपको, दूसरा पार्ट बताया था मैंने कौन सा, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का। चलिए इसी के अंदर यहीं पे लिख देता हूँ मैं, बी पार्ट में लिख लीजिए कौन सा, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। तो चलिए कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट होता है ना, कोई किसी को कॉम्प्लीमेंट देता है, मतलब सीधा सीधा कॉम्प्लीमेंट देना। जैसे मैं फॉर एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे मान लीजिए आपका क्या है, ब्रेड, और एक है आपका बटर। तो कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब यही होता है कि एक चीज़ का इफेक्ट होने से दूसरी चीज़ पे सीधा सीधा फर्क पड़ जाना, मतलब एक के बिना दूसरी नहीं चल सकती, दोनों एक की डिमांड बढ़ी दूसरी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। क्यों? देखो क्यों, जैसे मैं बोलता हूँ कि ब्रेड का प्राइस, देखो ब्रेड को तो बटर के साथ खाया जाता है, जैसे कार का पेट्रोल के साथ रिलेशन होता है, अगर कार की डिमांड बढ़ेगी तो पेट्रोल अपने आप बढ़ेगा, क्योंकि कारें ज़्यादा होगी तो डिमांड अपने आप बढ़ेगी। तो रिलेशन कैसा होता है ये हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखो कैसे होता है, मैं आपको बोलता हूँ, अगर आपका ब्रेड का प्राइस बढ़ गया, खुद दिमाग लगा सोचना, आपका ब्रेड का प्राइस बढ़ गया तो ब्रेड का प्राइस बढ़ने से इसकी डिमांड कैसी होगी बताइए? आप बोलोगे इसकी डिमांड कम हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है प्राइस बढ़ने से डिमांड कम होती है। एक चीज़ की बात करूं तो अगर ब्रेड का मैंने प्राइस महंगा करा, अगर मैंने ब्रेड का प्राइस महंगा करा, इसकी डिमांड कम हो गई। अगर इसकी डिमांड कम होगी तो बटर तो ब्रेड के ऊपर लगा के खाओगे ना, तो मुझे बताइए इसकी डिमांड क्या होगी बटर की? मैं बोलूँगा इसके कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की डिमांड क्या होगी, आप बोलोगे ये भी कम होगी, ये भी कम होगी। भाई जब आप चीज़ों को समझते हो ना, क्वेश्चन अपने आप हो जाएंगे। देखो क्वेश्चन बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं होते। मैं इतना टाइम क्यों ले रहा हूँ समझाने में, क्योंकि मैं चाहता हूँ आप चीज़ों को समझ के करो। इसको बुक पे लिख के रट्टा मत मारो, ये डिक्रीज इंक्रीज कभी क्वेश्चन नहीं कर पाओगे एग्जाम में। भाई कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होते क्या हैं पहले तो ये समझ लो। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वो होते हैं, जैसे एक एग्जांपल याद रख लो, आप बोलोगे ब्रेड एंड बटर, इसकी एग्जांपल दी कैसे कि ब्रेड चीज़, ब्रेड बढ़ेगा मार्केट में, लोग ब्रेड ज़्यादा खरीदेंगे तो बट जो उसका बटर होगा वो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, क्योंकि बटर ब्रेड के साथ ही यूज़ किया जाता है। बोलेगा कार की डिमांड बढ़ गई, तो बताइए कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होगा। कॉम्प्लीमेंट्री मतलब जो उसके साथ यूज़ होने वाली चीज़, तो उसकी तेल की प्राइस क्या होगी, ऑयल, वो भी बढ़ जाएगा, उसकी डिमांड सॉरी डिमांड बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि डिमांड इसकी बढ़ी ना ब्रेड की, तो इसी के साथ ये रिलेशन होता है। मैं बोलता हूँ प्राइस कम हो गया, मान लीजिए मैं बोलता हूँ कार का प्राइस कम हो गया तो मैं बोलूँगा डिमांड बढ़ जाएगी, जब कारें सस्ती होंगी लोग ज़्यादा खरीदेंगे। तो मुझे बताइए इसका कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, तो वो ऑयल वगैरह लिख के नहीं देगा, सीधा बोलेगा बताइए प्राइस कम होने से इसके कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स पे क्या इफेक्ट आएगा। आपको पता है प्राइस कम होने से सेम चीज़ की डिमांड बढ़ेगी और सेम चीज़ के कॉम्प्लीमेंट्री जो भी होगा उसका भी डिमांड क्या हो जाएगी, अपने आप उसकी डिमांड अपने आप बढ़ जाएगी। तो यहाँ से मैं एक कंक्लूजन निकाल रहा हूँ। कंक्लूजन ये है कि मुझे बताइए इसकी क्रॉस इलास्टिसिटी क्या हुई, cross elasticity of complementary goods क्या होती है, ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। तो क्या होती है वो, वो होती है सर इनवर्स होती है। क्या होती है, इनवर्स, क्योंकि एक के प्राइस बढ़ने से डिमांड कम हो रही है दूसरे की। तो कैसा रिलेशन है, इनवर्स या नेगेटिव रिलेशन है। तो I hope आप सब बात को समझ पाए होंगे। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स कौन से गुड्स होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स कौन से होते हैं, जो एक चीज़ बढ़ने से दूसरा ऑटोमेटिक उस पर डिपेंड करेगा। मैंने बोला कि कार का प्राइस बढ़ गया, कार का प्राइस बढ़ गया, तो बताइए उसके कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड्स पे क्या इफेक्ट आएगा। तो आप बोलोगे इस चीज़ का प्राइस बढ़ने से इसकी डिमांड तो बढ़ेगी और कम होगी, तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री भी क्या होगा, इसकी डिमांड भी कम होगी। तो वो इसके बदले में इसकी डिमांड पूछ रहा था, लेकिन मैं इसी से निकाल पाया क्योंकि इसी से रिलेशन था। तो रिलेशन कैसा है, इनवर्स। कैसा है, नेगेटिव या इनवर्स। बस इतनी सी बात याद रखना, क्वेश्चन एग्जाम में हो जाएंगे। तो मैंने अभी आपको बताया कि रिलेटिव गुड्स के अंदर हमने दो चीज़ें पढ़ने की कोशिश करी। पहला मैंने आपको क्या बताया, पहला मैंने बताया सब्स्टिट्यूट। तो सब्स्टिट्यूट में क्या होता है, सब्स्टिट्यूट मतलब एक की बजाय मैं उसको छोड़ के दूसरे पे शिफ्ट हो जाऊंगा, उसकी जगह सब्स्टिट्यूट मैं यूज़ कर लूँगा। एक का प्राइस बढ़ेगा, इसकी डिमांड कम हुई तो दूसरे की डिमांड बढ़ जाएगी, मतलब डायरेक्ट रिलेशन होता है। और कॉम्प्लीमेंट्री के अंदर इनवर्स रिलेशन होता है, इसका प्राइस बढ़ने से इसकी डिमांड कम होगी और इसकी डिमांड कम होगी, इसकी डिमांड ऑटोमेटिक कम होगी, क्योंकि इसके साथ ये यूज़ होने वाला है, कॉम्प्लीमेंट्री इसके साथ लग जाता है। और सब्स्टिट्यूट मतलब उसकी बजाय दूसरा यूज़ कर लेना, तो यहाँ डायरेक्ट होता है यहाँ इनडायरेक्ट होता है। बस इतनी सी बात अब याद रखना, I hope समझ पाए होंगे। चलिए अब हम पढ़ते हैं लॉ ऑफ डिमांड के बारे में, लॉ ऑफ डिमांड के बारे में, ठीक है। लॉ ऑफ डिमांड, वैसे एक पॉइंट और लिख लो, इसमें छोटा सा पॉइंट लिख लो, आप लिख लेना cross elasticity never be zero. जो क्रॉस इलास्टिसिटी ना वो कभी भी जीरो नहीं हो सकती। किस केस में, in case of, in case of substitute goods में या कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में, या कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में। क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि एक का प्राइस कम होने से दूसरे पे कुछ ना कुछ इफेक्ट तो आता ही आता है, कभी भी जीरो नहीं हो सकती। तो कम, पहली बात तो क्रॉस इलास्टिसिटी होती है, ये तो आपको समझ आ गई होगी कि क्रॉस का रिलेशन कैसा है सब्स्टिट्यूट में या कॉम्प्लीमेंट्री में, वो कभी भी जीरो नहीं होती, ठीक है। तो ये मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया, I hope अब इसमें आप गलती नहीं करोगे। अब हम बढ़ते हैं लॉ ऑफ डिमांड की तरफ, अब हम बढ़ते हैं लॉ ऑफ डिमांड की तरफ। चलिए हेडिंग लिख लीजिए अभी, लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है, बेसिकली आपने ये पढ़ लिया है, लेकिन यहाँ के आपको कंडीशन बतानी पड़ेगी और इसके बाद आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा लॉ ऑफ डिमांड। ठीक है, इस क्लास में अगर खत्म हो पाएगा कोशिश करेंगे, लेकिन हो नहीं पाएगा, ये अगली क्लास में खत्म होगा ये। तो लॉ ऑफ डिमांड की बात करते हैं। तो लॉ ऑफ डिमांड बेसिकली क्या होता है, इनवर्स रिलेशन होता है। जो लॉ इसका डिमांड का लॉ बोलता है, क्योंकि ये बेसिकली डिपेंड करती है प्राइस के ऊपर, तो आप बोलोगे लॉ ऑफ डिमांड बोलता है inverse inverse relation between inverse relation between price and price and demand. तो लॉ ऑफ डिमांड क्या बोलता है कि इनवर्स रिलेशन होगा प्राइस और डिमांड। तो ये तो आप पढ़ ही चुके हो, प्राइस बढ़ेगा डिमांड कम, प्राइस कम तो डिमांड बढ़ेगी, तो इनवर्स रिलेशन होता है। लेकिन इसकी कंडीशन क्या होती है, बट इसकी एक कंडीशन होती है, ऐसा हर बार नहीं होता। ये सिर्फ और सिर्फ काम करते हैं जब अदर थिंग्स को कांस्टेंट रखा जाए। When when other things being equal, या बोल सकते हो आप कांस्टेंट। ये तब काम करेगा जब आपको अदर थिंग को आप क्या रखोगे, फिक्स रखोगे। इसका मतलब एक प्राइस फैक्टर था, एक अदर फैक्टर था। अगर प्राइस फैक्टर की वजह से आप देखोगे लॉ ऑफ डिमांड सिर्फ काम करता है प्राइस के ऊपर। अगर प्राइस और डिमांड का रिलेशन कैसा होगा, इनवर्स होगा। ये एक ही जगह काम करता है जब आप अदर चीज़ को कांस्टेंट मान लेते हो। जब आप अदर चीज़ को क्या मानोगे, कांस्टेंट। अब अदर चीज़ क्या क्या आएंगे इसमें ये आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। और ये किस पे एप्लीकेबल होता है, कोई भी चीज़ की कंडीशन होती है, ये सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल होता है, एप्लीकेबल ऑन, बाद में इसकी मैं ट्रिक बता दूंगा कि क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आते हैं और आपको कैसे एक ही कंक्लूजन में कैसे सारे क्वेश्चन निकालने हैं। नॉर्मल गुड्स क्या होता है, एप्लीकेबल ऑन नॉर्मल गुड्स। तो नॉर्मल गुड्स के ऊपर ही एप्लीकेबल होगा। अब नॉर्मल गुड्स कौन से होते हैं, दूसरे कौन से होते हैं, ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो मैंने बोला लॉ ऑफ डिमांड क्या बोलती है, लॉ ऑफ डिमांड का इनवर्स रिलेशन होता है प्राइस और डिमांड के बीच का। कैसा होता है, इनवर्स रिलेशन होता है प्राइस एंड डिमांड के बीच का, ये आपको वैसे भी पता ही है। लेकिन इसकी कंडीशन ये होती है, ये सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल गुड्स के ऊपर काम करते हैं। किसके ऊपर, ये सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल गुड्स के ऊपर काम करते हैं। लेकिन अदर थिंग्स को आपको क्या रखना पड़ेगा, कांस्टेंट रखना पड़ेगा। तो अगर बात करें, क्योंकि एग्जाम में जब भी क्वेश्चन देगा ना इसका कि बताइए प्राइस बढ़ने से नॉर्मल गुड्स की डिमांड में क्या फ़र्क पड़ता है, तो जब नॉर्मल गुड्स आएगा तो हमेशा ये लॉ वैलिड रहेगा। पता है प्राइस बढ़ने से डिमांड कम होती है, प्राइस कम से डिमांड बढ़ती है, ये आपको पता है। लेकिन ये नॉर्मल क्वेश्चन एग्जाम में देता ही नहीं ऐसे, वो आगे लिख देगा गिफन गुड्स लिख देगा, इन्फीरियर गुड्स लिख देगा, लग्जरी गुड्स लिख देगा, वहाँ पे बच्चे कन्फ्यूज हो जाएंगे, वहाँ पे बच्चे गलती करेंगे एग्जाम में, क्योंकि ये लॉ बिल्कुल उल्टा हो जाएगा उस केस में, क्योंकि वहाँ पे ये वैलिड होता ही नहीं है, ठीक है। सबसे पहले हम कंडीशन पढ़ते हैं नॉर्मल गुड्स की। सबसे पहले लिख लीजिए आप नॉर्मल गुड्स, ठीक है, नॉर्मल गुड्स।
नॉर्मल गुड्स में क्या क्या होता है, ठीक है, नॉर्मल गुड्स क्या होते हैं, तो नॉर्मल गुड्स क्या होते हैं पहले ये समझ लो। तो नॉर्मल गुड को कैसे पहचानोगे आप, लिख लो, छोटी सी मैं बात लिखवा देता हूँ, लिखो एनी गुड्स, ऐसे कोई भी goods, any goods which have, any goods which have negative relation, negative आप बोल सकते हो नेगेटिव या inverse relation between price and demand. ऐसे वो सारे के सारे गुड्स जिसका प्राइस और डिमांड के बीच में कैसा रिलेशन हो, इनवर्स हो, मतलब लॉ ऑफ डिमांड वैलिड हो, एंड क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड इसी पे वैलिड होता है, ये रिलेशन बनेगा तभी तो वैलिड होगा, एंड पॉजिटिव या बोल सकते हो डायरेक्ट रिलेशन बने, पॉजिटिव या direct relation between income and demand, क्योंकि इनकम और डिमांड का रिलेशन कैसा होता है, इनकम बढ़ेगा डिमांड बढ़ेगा, इनकम कम डिमांड कम, तो डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशन होता है, ये तो मैंने आपको बता दिया। तो नॉर्मल गुड्स की यही पहचान होती है। ऐसी कोई भी चीज़ें जिसका प्राइस बढ़ने से डिमांड कम हो वो सारे नॉर्मल गुड्स होते हैं। ऐसी कोई भी चीज़ें जिसका प्राइस इनकम बढ़ने से डिमांड बढ़ जाए, इनकम कम होने से डिमांड कम हो जाए, मतलब पॉजिटिव रिलेशन हो, डायरेक्ट रिलेशन हो, वो सारे कैसे गुड्स हो गए, नॉर्मल गुड्स। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि नॉर्मल गुड्स, अगर किसी चीज़ का प्राइस बढ़ने से नॉर्मल गुड्स के डिमांड पे क्या इफेक्ट आएगा, तो बिल्कुल जो आपने पढ़ा वही इफेक्ट आएगा, क्योंकि प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होती है, प्राइस कम होता है डिमांड बढ़ती है, इनकम बढ़ती है तो डिमांड बढ़ती है, इनकम कम होती है डिमांड कम होती है। ये तो कॉमन सी बात है, अब आपको याद हो जाना चाहिए, इसको हमेशा अपने हिसाब से सोचना होता है। लेकिन नॉर्मल गुड्स से हटके जो क्वेश्चन आता है वो आता है एग्जाम में, वो स्पेशली मेंशन करेगा, जैसे मैं करवा देता हूँ इसको, देखो नेक्स्ट लिख लीजिए। दूसरे टाइप के जो गुड्स होते हैं वो कौन से होते हैं, पहले नंबर हम लिख लिया नॉर्मल गुड्स। तो नॉर्मल गुड्स में तो लॉ ऑफ डिमांड वैलिड है, बिल्कुल जैसा है वैसा ही आंसर होंगे। अब एक गुड गुड्स होते हैं जिसको बोलते हैं गिफन गुड्स। मैं आपको बाद में ट्रिक बता दूंगा कि आप एग्जाम में क्वेश्चन कैसे निकालोगे, ठीक है। चलिए, गिफन गुड्स कौन से गुड्स होते हैं, वो ऐसे कोई भी गुड्स, ऐसे कोई भी गुड्स जो प्राइस और डिमांड के बीच में रिलेशन उल्टा कर दे, डायरेक्ट रिलेशन बना दे। बेसिकली गिफन कुछ नहीं है, ये एक पर्सन का नेम है, इस बंदे ने ये लॉ दिया था, एक पर्सन का नेम है, इस बंदे ने सबसे पहले चीज़ों को ऑब्जर्व किया था, फिर इसके ऊपर लॉ दिया था। उस बंदे का नाम था रॉबर्ट गिफन। इस बंदे ने एक्सप्लेन किया था बाद में कि गिफन गुड्स आप किसको बोलते हो। तो बेसिकली इस, इसने एक चीज़ को नोटिस करा। क्या नोटिस करा, मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ, फिर आप क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर पाओगे। जैसे एक साइड लिख लीजिए आप, मान लीजिए ये कुछ रिच पर्सन थे, इसने इस चीज़ को नोटिस करा है, ठीक है, इस चीज़ ने, इसने इस चीज़ को प्रैक्टिकली नोटिस करा। और एक साइड थे पुअर। हुआ क्या, मान लीजिए एक साइड लोग फ्रूट्स खा रहे हैं, रिच लोग क्या खाते हैं, फ्रूट्स वगैरह खाते हैं, और पुअर मान लीजिए ब्रेड खा के गुजारा कर रहे थे, ठीक है। अब होता क्या है, स्टार्टिंग में तो सेम लॉ था कि प्राइस बढ़ा, इस चीज़ का प्राइस बढ़ा तो डिमांड थोड़ी सी कम हुई, डिमांड थोड़ी सी कम हुई। तो इस केस में भी अगर प्राइस बढ़ेगा डिमांड थोड़ी सी कम होगी, तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि थोड़ा सा प्राइस बढ़ा तो यहाँ पे इनकी डिमांड पे कोई खास फर्क नहीं आया, डिमांड कम हुई, लेकिन रिच लोग थे, इन लोगों ने इसको अफोर्ड करना सही समझा क्योंकि वो तब तक फ्रूट्स खरीद सकते थे। लेकिन धीरे धीरे इसने देखा कि जब प्राइस थोड़ा सा और बढ़ा, डिमांड इसकी और ज़्यादा कम हुई, क्योंकि लॉ तो डिमांड का यही बोलता है प्राइस बढ़े डिमांड कम होगी, ठीक है। और इस साइड भी प्राइस तो बढ़ रहा था लेकिन डिमांड इसकी भी कम हो रही थी, ठीक है। अभी तक भी रिच लोग इसको अफोर्ड कर पा रहे थे, लेकिन इसने एक कंडीशन देखी कि जब प्राइस चीज़ों का ज़्यादा बढ़ गया बिल्कुल, तो इसकी डिमांड गिरना स्टार्ट होगी, बहुत ज़्यादा गिरना स्टार्ट होगी। पहले तो लोगों ने अफोर्ड करा, थोड़ा कम डिमांड हुई, ठीक है, डिमांड थोड़ी कम, ज़्यादा ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा। लेकिन इस साइड भी प्राइस बढ़ा, मतलब ब्रेड का भी प्राइस बढ़ा, लेकिन कंडीशन उल्टी होके इसकी डिमांड बढ़ गई। अब आप पूछोगे सर डिमांड कैसे बढ़ गई इसकी, मैं बताता हूँ डिमांड कैसे बढ़ गई। जब इस साइड जो फ्रूट्स थे वो इतने महंगे हो गए कि रिच लोगों के लिए भी अफोर्ड कर पाना धीरे धीरे मुश्किल हो गया। अब ये रिच बंदों ने क्या किया, इस साइड शिफ्ट कर दिया। उसने बोला कि भैया फ्रूट्स करो बंद, क्योंकि इतने महंगे फ़ायदा ही कोई नहीं है, तो ब्रेड खा के हम भी गुजारा करते हैं। इवन कि ब्रेड भी महंगे हुए थे, लेकिन एज कंपेयर टू फ्रूट्स के देखें तो इतने ज़्यादा महंगे नहीं थे, रिच पर्सन इसको अफोर्ड कर सकते थे। लेकिन देखो फ्रूट ब्रेड का प्राइस बढ़ने से तो भी डिमांड बढ़ गई, तो यहाँ पे लॉ ऑफ डिमांड उल्टा हो गया। लॉ ऑफ डिमांड बोलता था कि प्राइस बढ़ने से डिमांड कम होती है, लेकिन यहाँ पे तो केस ही उल्टा हो गया। तो गिफन गुड्स के केस में क्या होता है, ये गिफन गुड्स रिलेशन बताता है किस किस का। पहली बात तो ये याद रखना, गिफन गुड्स में गिफन ने रिलेशन बताया, relation between price and demand का। यहाँ पे इनकम का कोई लेना देना नहीं है, मैं सिर्फ प्राइस और डिमांड की। इसके बाद जो आएगा इंफीरियर गुड्स, उसमें इनकम का लेना देना होगा, ठीक है। और ये बहुत अच्छा चैप्टर है, मैं आपको इतने अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सो एज आप क्वेश्चन निकाल पाओ, कॉन्सेप्ट सीखोगे क्वेश्चन निकल जाएंगे। तो यहाँ पे इसने गिफन ने सिर्फ मुझे क्या बताया, प्राइस और डिमांड के बीच। उसने बोला कि प्राइस बढ़ने से डिमांड भी बढ़ जाती है। यहाँ पे लॉ उसने उल्टा कर दिया पूरा। लॉ ऑफ डिमांड तो ये बोलते ही नहीं था, मैंने बोला था ना लॉ ऑफ डिमांड सिर्फ नॉर्मल गुड्स पे फॉलो होगा, बाकी फॉलो नहीं होगा। यहाँ पे देखिए फेल हो गया, क्योंकि प्राइस बढ़ा ब्रेड का प्राइस बढ़ा, लेकिन ये अमीर लोग यहाँ शिफ्ट हो गए और गरीब तो पहले भी खाने बिना खाए तो रह नहीं सकते, और इन लोगों ने भी डिमांड करी तो ये चीज़ों की डिमांड तो भी बढ़ गई, चीज़ महंगी होने से तो भी डिमांड बढ़ गई। तो इसको बोला गया गिफन गुड्स। गिफन गुड्स के केस में क्या होता है, इसमें जो आपका लॉ है वो प्राइस बढ़ने से डिमांड बढ़ जाती है, इसका मतलब डायरेक्ट रिलेशन है। तो बोलेगा कि गिफन गुड्स के केस में प्राइस और डिमांड का रिलेशन कैसा होता है, आप बोलोगे डायरेक्ट रिलेशन है या पॉजिटिव रिलेशन है। पॉजिटिव का मतलब सीधा इफेक्ट, डिमांड बढ़ेगी प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा डिमांड बढ़ेगा, मतलब सीधा इफेक्ट है, तो डायरेक्ट रिलेशन था। तो अब आप बच्चे गलती क्या करते हैं, जब उसको लिखता है कि अगर किसी चीज़ का प्राइस बढ़ जाता है, अगर गिफन गुड्स का प्राइस बढ़ जाता है, बताइए डिमांड पे क्या इफेक्ट आएगा। अब बच्चों ने बहुत अच्छे से याद किया होता है कि भैया प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड कम ही होनी और क्या होना है, बट गिफन गुड में ऐसा नहीं होता। गिफन गुड में ये डिमांड पूरा उल्टा कर देता है पूरे लॉ को, लेकिन बताता है किसके बारे में, ये याद रखने वाली बात है, ये सिर्फ प्राइस और डिमांड के बारे में बताता है, प्राइस और डिमांड्स के बारे में बताता है, क्योंकि ऑप्शन में आएगा गिफन गुड्स, बोलेगा कि प्राइस बढ़ने से डिमांड बढ़ जाती है, ये किस केस में होता है, नॉर्मल गुड्स में, गिफन गुड्स में, इंफीरियर गुड्स में, लग्जरी गुड्स में। तो आंसर होगा गिफन, क्योंकि गिफन बताता है प्राइस और डिमांड के बारे में। तो आज की क्लास में यहीं पे खत्म कर रहा हूँ, कल की क्लास में हम इसको खत्म करेंगे जिसमें आपका डिमांड का चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आई होप आपको क्लास बहुत अच्छे से समझ आई होगी और मुझे नहीं लगता कि इससे एक्सप्लेन सिंपल तरीके से अब किया जा सकता है, मैं इससे ज़्यादा सिंपल अब एक्सप्लेन नहीं कर सकता। तो आप मुझे एक बार बताइए कि क्लास कैसी लग रही है, समझ आ रही है कि या इसमें भी कुछ इंप्रूव करने की ज़रूरत है, हम उसी हिसाब से करेंगे। जैसे मैं इसकी प्रैक्टिस करवाऊंगा बहुत अच्छे से कर लोगे आप, अच्छे से एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो इस कॉन्सेप्ट को पढ़ के। इवन कि ये आप हाई लेवल में भी देखोगे डिमांड और डिमांड का इतना ही कॉन्सेप्ट होता है, मैंने आपको हर एक चीज़ बता दी। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, ध्यान रखिए अपना, bye bye, take care and God bless you.